फ्रेंड्स, अब हमारा Telegram चैनल भी आ चुका है। अगर आपको हमारा Telegram चैनल ज्वाइन करना है तो आप हॉटशॉट एडवाइजरी Telegram चैनल पे सर्च कीजिए और हमारा चैनल ज्वाइन कीजिए। इन्वेस्टर, ट्रेडर, इन स्विंग ट्रेडिंग के लिए सबके लिए वहाँ पे अच्छे कॉल्स हम डेली बेसिस पे देते हैं। हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, मैं Vivek Dhumale, SEBI registered research analyst. आज से LIC का ipo चालू हो रहा है और हमें LIC के ipo में अप्लाई करना ही है। अप्लाई करना है या अवॉइड करना है ये हम बाद में बताते हैं हर ipo में, पर इसमें अब मैं आपको बता दूं, आपको इसमें अप्लाई करना ही है। अप्लाई करना है फॉर लॉन्ग टाइम के लिए गाइस, अप्लाई करना है इसको फॉर आपके पोर्टफोलियो के लिए, इन्वेस्टमेंट पर्पज़ के लिए। फर्स्ट डे अगर आपको गेन मिल जाता है तो बहुत ही बढ़िया बात है, पर इसको अप्लाई जरूर करना है। और मुझे पता है इसमें आप सभी को यहाँ पे अलॉटमेंट हो सकती है, पर इसमें अलॉटमेंट आपके पास अगर LIC का शेयर, LIC के पॉलिसी है तो कैसे करना, अगर आप LIC के एम्प्लॉय है तो कैसे करना, या रिटेल इन्वेस्टर है तो कैसे करना, इस सारी चीज़ों का आंसर हम देंगे। पर आज हम बात करेंगे थोड़ा हटके, थोड़ा हटके मीन्स हम बात करेंगे LIC IPO के फैक्ट्स, LIC कंपनी के फैक्ट्स एंड फिगर्स के बारे में। तो फैक्ट्स एंड फिगर्स के बारे में बात करने के पहले हम सबसे पहले LIC से स्टार्टिंग से, एस्टैब्लिशमेंट से हम चालू करते हैं। 19 जनवरी 1956 में गाइस LIC चालू हुई, जब गवर्नमेंट ने डिसाइड किया कि हमें लाइफ इंश्योरेंस कंपनी के 245 जितने भी कंपनीज है इंडिया में, इंक्लूडिंग फॉरेन ऑर्गेनाइजेशन जो ऑपरेट कर रहे हैं इंडिया में, सबको टेक ओवर करना है। तो ये यहाँ पे LIC ऐसी इसकी चा, चालू हुई। अब सितंबर 1 1956 establishment of the LIC by law. Second guys, 1960 में इन्होंने फर्स्ट टाइम जो ब्रांच फॉरेन में ओपन की है वो है 1960 में यूके में इन्होंने ब्रांच की। एस्टैब्लिश होने के 4 साल बाद तुरंत इन्होंने यूके में एक ब्रांच चालू की। 1962 और 1964 में इन्होंने कंप्यूटर इंस्टॉल्स किए इनके ऑफिसेस में। आप, आप सोच सकते हो आज से 60 साल पहले इन्होंने अपने ऑफिसेस में कंप्यूटर इंस्टॉल किए। 1981 में कुछ ऐसे डिसीजंस यहाँ पे आए कि डिसेंट्रलाइज करने की बात आई, और इसके बाद आप देख सकते हो 1989 में इन्होंने दो कंपनी फॉर्म की, वो तो LIC हाउसिंग और LIC म्यूचुअल फंड्स, ऐसी दो कंपनी अलग-अलग फॉर्म हुई है जो डिसेंट्रलाइज हो चुकी है, डिसीजन मेकिंग इनके अलग-अलग हो चुके हैं। उसके बाद आप देख सकते हो गाइज 1997 में इन्होंने इनके जितने भी ब्रांचेस है सारे ब्रांचेस को लिंक कर दिया डिजिटली 1997 में। 2000, 2007 में गाइज इन्होंने LIC पेंशन फंड्स करके लॉन्च किया था, और 2019 में इन्होंने 51% शेयर्स IDBI बैंक में बाय कर लिए थे। तो आइडिया बैंक के ये official managing committee official administrator बन गए थे 2019 में। इन्होंने 51 परसेंट इनके शेयर्स बाय कर लिए थे। आज हम सारे फैक्ट्स एंड फिगर्स के बारे में बात करने वाले गाइज। तो आप देखते हैं नेक्स्ट इसकी फैक्ट्स एंड फिगर्स क्या है। दोस्तों यहाँ पे आपको दिख रहा होगा how big it is guys. Market share India में अगर 100 परसेंट ऐसा पकड़ते हैं कि अगर 100 लोगों ने लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी लिए तो उसमें से 64 परसेंट लोगों ने जो लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी ली है वो है LIC ने। 8 परसेंट पॉलिसी जो ली है एस बी आई लाइफ ने, 6.1 परसेंट ली है H D F C life ने, 5.7 परसेंट ली है आई सी आई सी आई प्रूडेंशियल लाइफ ने, और अदर्स जो है 16 परसेंट जो अदर छोटी छोटी कंपनीज है, काफ़ी सारी कंपनीज है उन्होंने। तो गाइज आप आप सोच सकते हो कि मार्केट शेयर LIC का कितना बड़ा है, क्योंकि 2000 के बाद बहुत सारी जो कंपनीज है गाइज वो प्राइवेटाइजेशन गवर्नमेंट ने इसको अप्रूवल दिया है। 2000 से पहले 2000 तक सिर्फ L I C, L I C, L I C ही था। तो गाइज आप देख सकते हो अगर एयूएम अगर दिखते हैं तो गाइज देख सकते हो यहाँ पे एयूएम जो है LIC का 36.8 है और एस बी आई लाइफ का 2.2, आई सी आई सी आई प्रूडेंशियल का 2.1, एच डी एफ सी का 1.7 और मैक्स लाइफ का 0.9। तो सबसे ज़्यादा अगर एयूएम देखेंगे तो एयूएम क्या होता है, तो असेट्स अंडर जो मैनेजमेंट है लाख करोड़, 36.8 लाख करोड़ जो है एयूएम है LIC का। नंबर ऑफ अगर पॉलिसी हो इशूड देखोगे गाइज तो LIC के सबसे ज़्यादा है 21 करोड़ 21 लाख 3002 ये LIC की नंबर ऑफ पॉलिसीज इशूड अब तक हुए हैं। ये है डेटा फरवरी 2021 का था। अदर्स का देखोगे तो three crore sixty lakh fifty seven thousand one thirty six only. तो सबसे ज़्यादा जो पॉलिसी होल्डर्स है वो है LIC के। LIC के सबसे ज़्यादा पॉलिसी होल्डर है क्योंकि 2000 तक प्राइवेट कंपनीज नहीं थी, 2000 के बाद प्राइवेट कंपनीज को अप्रूवल दिया गया है। तो 21 करोड़ जो भी पॉलिसीज मैक ऑलमोस्ट आप बोल सकते हो अदर से सात पर गुना ज़्यादा जो LIC की पॉलिसीज होल्डर है इंडिया में। और एक फैक्ट्स एंड फिगर्स में देखते हैं how profitable it is. पर उसके पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ जो वो काफ़ी इंटरेस्टिंग जो मैंने लिख के लाई है। Number of agents, number of agents अगर आप देखते हो गाइस तो आईसीआईसीआई प्रू के है one lakh eighty seven thousand, S B I life के one lakh seventy thousand, H D F C life के one lakh twelve thousand, Bajaj Allianz के एटी एट थाउजेंड। पर गाइस अगर LIC के नंबर ऑफ एजेंट्स देखोगे जो इंडिया में LIC बेच रहे हैं तो वो है thirteen lakh fifty three thousand eight hundred eight. ये फरवरी टू थाउजेंड ट्वेंटी वन तक का डेटा है और तेरह लाख, साढ़े तेरह लाख इनके LIC के एजेंट्स है, जो काफ़ी जो जितने भी प्राइवेट कंपनीज है उन सबके मिलके भी अगर किए तो तीन से चार लाख के एजेंट्स से ऊपर नहीं होते, पर LIC के जो एजेंट्स है नंबर ऑफ एजेंट्स वो तेरह लाख है, उनसे पाँच से छः गुना ज़्यादा।
अब देखते हैं how profitable it is. यहाँ पे आप देख रहे होंगे profit after tax over the last ten years from 2012 से मैंने लिया है 2021 तक। तो ये हमेशा बढ़ता जा रहा है, हमेशा बढ़ता जा रहा है। सिर्फ 17 में थोड़ा कम हुआ था पर हमेशा बढ़ता जा रहा है। 17-18 में थोड़ा कम था पर आप देखिए ये कंप्लीट राइजिंग है। 2012 में ऑलमोस्ट 1400-1300 करोड़ था पर आज ये ऑलमोस्ट 2900 करोड़ के करीब है। तो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स इसका काफ़ी काफ़ी बढ़िया है। अब मैं आपको कुछ इंटरेस्टिंग एक फैक्ट बताने जा रहा हूँ आगे, प्लीज़ देखिए गाइज। ये देखिए top 10 holding of LIC। LIC के जितना भी पैसा जाता है मैक्सिमम पैसा ये stockmarket में जाता है। तो stockmarket में इनके टॉप 10 अगर होल्डिंग देखोगे LIC के तो कौन से, तो टॉप 10 होल्डिंग में गाइज सबसे बड़ा जो होल्डिंग है इनका आईडीबीआई बैंक में 49.2%, LIC हाउसिंग में 45.2%, आईटीसी कंपनी में 16.2%, हिंदुस्तान कॉपर में है 14.2%, एनएमडीसी में है 14.2%, एमटीएनएल में 13.1%, एलएनटी में 12%, ऑयल इंडिया में 11%, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स एचएएल में 11.7%, कैस्ट्रॉल में 11.3%। ये टॉप 10 होल्डिंग है। इसके काफ़ी कंपनीज में LIC की इन्वेस्टमेंट्स है, लाइक वेदांता में है, काफ़ी कंपनीज में, पर ये टॉप 10 है जो परसेंटेज वाइज देखोगे। अगर रुपी वाइज देखोगे तो सबसे ज़्यादा जो इन्होंने पैसा लगाया 95,274 करोड़, ये जो पैसा है रिलायंस का, रिलायंस में लगाया है LIC ने। और उसके बाद टीसीएस में लगाया है 50,000 करोड़, इन्फोसिस में लगाया 45,000 करोड़, आईटीसी में 43,000 करोड़, एसबीआई में 33,000 करोड़, एलएनटी में 31,000, आईसीआईसीआई बैंक में 31,000, एचयूएल में 24, आईडीबीआई में 24, ओएनजीसी में 18,000 करोड़। आप देख सकते हो कितने कंपनी में इनकी इन्वेस्टमेंट्स है गाइस। और ये सारी कंपनी ब्लू चिप कंपनी है, कुछ मिड कैप कंपनी है, बहुत काफ़ी बढ़िया कंपनीज है। तो LIC का मैक्सिमम जो पैसा होता है stockmarket में आता है। तो ये गाइस फैक्ट्स एंड फिगर मुझे लगता है आप सबको बढ़िया लगे होंगे और ये सारी चीज़ आपको कहीं से भी पता नहीं होंगी। तो ये चीज़ें आज हमने बताई है। आप LIC जो अभी ipo आ रहा है आज से, कि इसमें मैं डिटेल कब चालू होने वाला है, क्लोज कब करने होने वाला है, ये सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा ही। पर इसके पहले आपको एक वीडियो देखना है, जिस वीडियो में आपको anil singhvi जी जो Zee business के मैनेजिंग डायरेक्टर है वो आपको बताएंगे अगर आप एम्प्लॉय है, अगर आप LIC पॉलिसी होल्डर है या आप रिटेल इन्वेस्टर है तो आपको इसमें बेनिफिट्स क्या मिलने वाले हैं। तो गाइस देखते हैं अभी वीडियो।
तो रिटेल के लिए बड़ा रिजर्वेशन है।
यस, सेम, कोई कंडीशन में बदलाव नहीं।
रिटेल निवेशक किसे माना जाए?
जो, जो 2 लाख रुपए से कम की एप्लीकेशन लगाता है वो रिटेल इन्वेस्टर्स यहाँ भी माना जाएगा।
कोई बाकी आईपीओ की तरह यही रहेगा।
एब्सोल्युटली।
अच्छा सर, बताएं कि फिर अगर रिटेल निवेशकों को अप्लाई करना है तो किस भाव पर करना चाहिए और डिस्काउंट का क्या है? क्योंकि काफी लोगों में कंफ्यूजन है कि एप्लीकेशन के समय डिस्काउंट मिलेगा या फिर जब शेयर्स मिलेंगे, अलॉट होंगे तब डिस्काउंट मिलेगा।
देखो अलॉटमेंट तो मिलना ही मिलना है।
हाँ वो तो
<laughs> जब LIC कह रही है कि जो अगर आप रिटेल कैटेगरी में लगा रहे हो तो पैंतालीस रुपये का डिस्काउंट मिलना है, लेकिन इस ipo की सबसे खूबसूरत बात है और मेरी समझ में ये पहला ipo जो आपको डिस्काउंट एप्लीकेशन के वक्त ही दे रहा है, आपको उतने पैसे कम ही लगाने।
हम्म जी। अरे वाह।
हाँ, नहीं तो जनरली अभी तक क्या होता है, जब आप किसी आ, किसी में डिस्काउंट है भी तो आपको एप्लीकेशन के वक्त पूरा चेक देना होता है और बाद में आपको डिस्काउंट मिलता है।
अच्छा, पहले से। हम्म जी।
LIC ने बहुत बढ़िया काम किया है, आप जब एप्लीकेशन कर रहे हैं तभी आपको डिस्काउंट मिल जाएगा।
हम्म तभी डिस्काउंट, ओके।
तो समझिए आप रिटेल कैटेगरी में पैसा लगा रहे हैं और रिटेल कैटेगरी में दो लाख तक की एप्लीकेशन आप लगा सकते हैं। आप जब अप्लाई करने जाएंगे तो अप्लाई करने जाएंगे तो फॉर्म भी मेरे पास है, बहुत बढ़िया फॉर्म बनाया है, एकदम क्रिस्टल क्लियर, आराम से सब ड्रॉप डाउन वगैरह सारा है। तो जैसे आप जाएंगे रिटेल कैटेगरी में, आपको पूछेंगे कितने शेयर लगाने हैं, जैसे शेयर लगाने फिर आप प्राइस डाल दीजिए। सपोज आपने प्राइस बैंड डाला है नौ सौ उनचास का हाईएस्ट, ठीक है, जैसे ही प्राइस बैंड डालेंगे डिस्काउंट आ जाएगा पैंतालीस रुपये का, और बचे हुए जो पैंतालीस रुपये निकाल के आपका जो प्राइस है उस नौ सौ चार रुपये, उसी के हिसाब से आपको पेमेंट करना है।
जी। बहुत बढ़िया।
तो मतलब आपको पेमेंट नौ सौ उनचास से नहीं करना है, सीधा नौ सौ चार से ही करना है, ताकि वापस आपके अमाउंट ब्लॉक होने का, रिफंड आने का झंझट ही खत्म, ठीक है।
हाँ हाँ, 904 से करना है। क्लियर है, क्लियर है।
तो रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए नौ सौ उनचास रुपये का प्राइस बैंड है ऊपर, पंद्रह शेयरों के लॉट में अप्लाई करना है, पैंतालीस रुपये का डिस्काउंट है, मैक्सिमम आप चौदह लोट के लिए अप्लाई कर सकते हैं।
हम्म
जो अमाउंट आएगा एक सिंगल लोट के लिए जो आपका अमाउंट ब्लॉक होगा वो होगा तेरह हजार पाँच सौ साठ रुपये, नौ सौ चार मल्टीप्लाइड बाई पंद्रह।
ओके, तो ये डिस्काउंट लगने के बाद हो रहा है।
डिस्काउंट लगने के बाद हाँ। समझो आप नौ सौ उनचास में कर रहे हो हायर बैंड पर, जो कि मेरी राय उसी पर करिए, नौ सौ उनचास पे करिए, और अधिकतम अमाउंट अगर आप लगाना चाहते हो रिटेल कैटेगरी में तो वो दो सौ दस शेयरों का होगा, मल्टीप्लाई बाई नौ सौ चार, कुल मिलाकर एक लाख नवासी हजार आठ सौ चालीस रुपए की एप्लीकेशन आप लगा सकते हैं।
हम्म
लेकिन सेफ्टी के लिए आप कट ऑफ प्राइस डाल दें।
हम्म ओके।
हर रिटेल इन्वेस्टर्स को मैं बोलूंगा कट ऑफ प्राइस जरूर लिख दें, ताकि जो भी प्राइस आए, चाहे वो नौ सौ उनचास की LIC डिसाइड करे या नौ सौ दो की करे, आपको जो आपने समझो नौ सौ उनचास में भी अप्लाई कर दिया और कट ऑफ लिख दिया और पता चला LIC की प्राइस नौ सौ दो तय हुई, तो आपको नौ सौ दो में ही मिलेगा।
हम्म हम्म हाँ,
चिंता मत कीजिएगा आपके पैसे ज्यादा लग जाएंगे, ऐसा नहीं है।
करेक्ट करेक्ट।
जो कट ऑफ प्राइस आएगी, लेकिन समझो आपने नौ सौ दो में अप्लाई किया और आपकी अलॉटमेंट प्राइस आ गई नौ सौ उनचास, तो आपको कुछ नहीं मिलेगा।
हम्म कट ऑफ प्राइस उसके ऊपर है, नहीं मिलेगा।
इसलिए कट ऑफ हाईएस्ट प्राइस पे अप्लाई करके कट ऑफ प्राइस लिख लीजिए, सिंपल।
और जो आपकी जेब से जा रहा है वो डिस्काउंट कट के जा रहा है, तो उसमें तो आपको परेशान की जरूरत नहीं।
हाँ भाई, आ, क्या होगा, आपने जैसे नौ सौ उनचास डाला है, पैंतालीस रुपये डिस्काउंट आया, सो अगर आप नौ सौ उनचास पे अप्लाई कर रहे हैं तो आपका अमाउंट जो ब्लॉक होगा नौ सौ उनचास से होना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं होगा।
हम्म हम्म हम्म
नौ सौ उनचास में से पैंतालीस घट जाएगा और नौ सौ चार रुपये के हिसाब से ही आपका अमाउंट ब्लॉक होगा।
हम्म करेक्ट।
तो अभी तो यूपीआई में करना है या एएसबीआई में करना है तो डायरेक्ट आपके बैंक अकाउंट में पेमेंट ब्लॉक हो जाता है, या यूपीआई में पेमेंट आपका जाएगा तो आपका पेमेंट जो जाएगा ना वो डिस्काउंट के बाद ही जाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म एग्जैक्टली हम्म डिस्काउंट के बाद है, वो घबराने की बात नहीं, अप फ्रंट डिस्काउंट।
अप फ्रंट डिस्काउंट इसको ये समझ लीजिए, ये बहुत बढ़िया काम है।
हाँ ये बहुत है, तो फिर इस बाद में कंफ्यूजन भी नहीं होगा, कोई प्रॉब्लम भी नहीं आने वाली है।
यस यस
ठीक है सर, तो रिटेल के लिए तो हर बार की तरह ये है और आपको इसी तरह डिस्काउंट के साथ करना है। अच्छा सर, इसमें तो पॉलिसी होल्डर्स के लिए भी कोटा मिल रहा है, क्या है वो, वो भी थोड़ा समझा।
बिल्कुल है। पॉलिसी होल्डर्स के लिए दो करोड़ बीस लाख शेयरों का कोटा रिजर्व है, लेकिन पॉलिसी होल्डर को डिस्काउंट थोड़ा ज़्यादा है, साठ रुपए।
हम्म हाँ साठ।
रिटेल को पैंतालीस रुपए ही है, पॉलिसी होल्डर को साठ रुपए है।
हम्म हम्म
और अब जैसे अगर आप पॉलिसी होल्डर हैं तो आप एक लोट जो आपका पंद्रह शेयर का है, ठीक है, आप लगा सकते हैं पंद्रह मल्टीप्लाइड बाई एट एटी नाइन, यहाँ डिस्काउंट पंद्रह रुपये एक्स्ट्रा हो गया है ना।
हम्म जी। हम्म पंद्रह एक्स्ट्रा हो गया, करेक्ट सर।
तो नौ सौ उनचास में से साठ घटा लीजिए, आठ सौ नवासी रुपये, इस हिसाब से आपका अमाउंट चला जाएगा तेरह हज़ार तीन सौ पैंतीस।
हम्म हम्म हम्म
और अगर रिटेल कैटेगरी, इसमें भी रिटेल कैटेगरी में अगर पॉलिसी होल्डर को लगाना है तो आप इसमें मैक्सिमम 200 शेयर का लगा सकते हैं, 210 शेयर का एक लाख छियासी हज़ार छः सौ नब्बे की ये पॉलिसी होल्डर के लिए ये आपका डिस्काउंट हो गया।
ओके।
तो आप पॉलिसी होल्डर है, आपको 889 के हिसाब से ही पैसा देना पड़ेगा।
हम्म
ड्रॉप डाउन में जाएंगे, पॉलिसी होल्डर लिखाएगा, जैसे आपने डाला मैं पॉलिसी होल्डर कोटा में लगा रहा हूँ, आपको साठ रुपए का डिस्काउंट आ जाएगा।
हम्म हम्म
जितने लोड के लिए आप लगा रहे हैं उस हिसाब से आपको घटाकर ही पैसे देने हैं। देख लीजिए 889 के हिसाब से आपके पैसे चले जाएंगे। सो अपने आप आपको ज़्यादा पैसे देने की जरूरत नहीं है।
ओके, ज़रूरत नहीं है, वो ऑटोमेटिकली ड्रॉप डाउन में आपके पास ऑप्शन होने वाला है।
करेक्ट करेक्ट।
ठीक है सर। अच्छा, ये सब तो थोड़ा आसान काम था, अब बताइए कि पॉलिसी होल्डर किसे माना जाएगा, क्योंकि LIC है, सभी सभी के पास ऑलमोस्ट पॉलिसी है, तो किसे माना जाएगा पॉलिसी होल्डर?
हम्म हम्म हाँ, वैसे आप ये कह रहे हैं आसान कर, लेकिन ये भी आसान नहीं था, इसमें सबसे ज़्यादा टाइम लगा कि एग्जैक्टली एप्लीकेशन के के वक्त ही डिस्काउंट मिल जाएगा या डिस्काउंट अंत में मिलेगा, पैसे कितने कटेंगे, कितने ब्लॉक होंगे, इन सब पर हमने बहुत काम करने के बाद ये फाइनल निष्कर्ष निकाला सबसे बात करके।
हाँ, ये समझने के लिए एग्जैक्टली जी हम्म करेक्ट जी।
अब जो आपका सवाल है कि किसे पॉलिसी होल्डर माना जाए, तो पॉलिसी होल्डर होने के लिए दो कंडीशन आपको कम, पहली चीज़ तो आपके पास पॉलिसी होनी चाहिए।
हम्म जी होनी चाहिए, हाँ।
और पॉलिसी, अच्छा एक अभी किसी ने सवाल भी मुझे लिख के भेजा कि मेरे पास प्रधानमंत्री की जीवन बीमा योजना की पॉलिसी है, वो नहीं, पॉलिसी LIC की होनी चाहिए।
हम्म हम्म एग्जैक्टली
आ, मैंने किसी प्राइवेट इंश्योरेंस कंपनी का इंश्योरेंस मैंने तो ले रखे। प्रॉब्लम क्या है, कोई भी आदमी है हिंदुस्तान में लाइफ इंश्योरेंस खरीदता है, किसी भी कंपनी से खरीदता है, बोलता है क्या LIC ली, वो वो ब्रांड ही LIC ऐसी है, है ना, लाइफ इंश्योरेंस का नाम ही LIC हो गया।
हम्म LIC लिए, करेक्ट करेक्ट हम्म बिल्कुल।
सो, आपने अगर किसी और कंपनी की पॉलिसी ले रखी तो आपको नहीं मिलेगा, पॉलिसी LIC की होनी चाहिए पहली चीज।
नहीं मिलेगी, करेक्ट हम्म
अब आप LIC के पॉलिसी होल्डर दो दिन, दो डेट इंपॉर्टेंट है, दो डेट, एक जिस दिन कंपनी ने डीआरएचपी फाइल किया और दूसरा दिन जिस दिन इश्यू खुल रहा है उस दिन आपके पास वैलिड पॉलिसी होनी चाहिए, यानी कि आपकी रनिंग पॉलिसी प्रॉपर पॉलिसी होनी चाहिए।
हम्म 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 हम्म
डीआरएचपी का फाइल किया था तेरह फरवरी को, यानी कि अगर आपने तेरह फरवरी के पहले पॉलिसी खरीदी है कोई टेंशन ही नहीं, तेरह फरवरी अभी वाली है 2022, और इश्यू कब खुल रहा है चार तारीख को, तो आपकी पॉलिसी तेरह फरवरी के पहले की होनी चाहिए जो आमतौर पर सब लोगों की होगी ही, है ना।
हम्म हम्म हाँ, इसी साल। सबकी होगी।
और चार मई जो अभी की डेट है इशू खुलने की, उस दिन आपकी पॉलिसी वैलिड है, चल रही है, बिल्कुल एक्टिव पॉलिसी होनी चाहिए, बंद नहीं होनी चाहिए।
एक्टिव पॉलिसी होनी चाहिए, बंद नहीं हुई वो। हाँ।
एक एक कंडीशन तो ये हो गई। तो आप ये देख लो, मैंने पॉलिसी तेरह फरवरी के पहले ले ली थी ना, बस इतना ध्यान रखना, अभी तक तो चल ही रही है।
हम्म।
दूसरी कंडीशन ये है कि आपको याद होगा हमने बार बार बोला अपनी LIC को पैन कार्ड से लिंक करो, है ना, और उसको लिंक करने की डेट थी आखिरी 28 फरवरी।
यस यस,
अगर आपने 28 फरवरी तक लिंक कर दिया तो ठीक, नहीं तो पॉलिसी होल्डर, क्योंकि फिर वो पॉलिसी क्या नंबर आपका रिकॉग्नाइज ही नहीं करेगा।
वरना नहीं। जी।
जब आप एप्लीकेशन करने जाएंगे और वो पॉलिसी नंबर डालेंगे, LIC ने वो पॉलिसी नंबर रिकॉग्नाइज कर लिया और आपने लिंक कर रखा है पैन से, तो आपका काम हो जाएगा।
हम्म।
लेकिन अगर 28 फरवरी को नहीं किया तो फिर आप नहीं कर पाएंगे। तो एक अभी आपकी एक्टिव पॉलिसी होनी चाहिए, दूसरा 28 फरवरी के पहले पहले।
हम्म।
अच्छा समझो आपके पास 10 पॉलिसी है, 5 पॉलिसी है, तो सबको करने की जरूरत नहीं, एक कोई भी पॉलिसी आप लिंक कर दी उतना ही काफी है।
हम्म। हम्म। एक कर लो, ठीक है।
तो अगर आपने कोई भी एक पॉलिसी लिंक कर दी थी पैन कार्ड के साथ, टेंशन फ्री।
हम्म। हम्म।
तो ये दो कंडीशन है, तो ये आप पॉलिसी होल्डर है और तो आपको मिलेगा साठ रुपए का डिस्काउंट।
और दोनों पूरी करनी है तभी मिलेगा, ऐसा नहीं कि एक है दूसरी नहीं है, दोनों पूरी करनी है।
दोनों दोनों पूरी करने, पैसे मिल रहे हैं भाई डिस्काउंट।
हाँ, अच्छा <laughs> ठीक है सर।
हाँ हाँ,
अच्छा, आपने ये बोला कि तेरह फरवरी से पहले की होनी चाहिए, पर कितनी पुरानी होनी चाहिए, या कोई ऐसी लिमिट भी है कि किसी लोग किसी की दस हजार की होगी, किसी की एक लाख की होगी, पांच लाख की होगी, उसमें कुछ है भेदभाव?
कोई फर्क नहीं पड़ता दीप, कितनी बड़ी हो कितनी छोटी हो, साइज से कोई मतलब नहीं।
हम्म।
आप प्रीमियम साल के पाँच लाख भर रहे हो, पाँच हज़ार भर रहे हो, पचास लाख भर रहे हो, कोई फर्क नहीं पड़ता।
अच्छा। अच्छा।
तो साइज से कोई मतलब नहीं। ऐसा नहीं कि छोटी पॉलिसी को कम डिस्काउंट मिलेगा, बड़ी को ज़्यादा मिलेगा।
ओके।
LIC के लिए हर पॉलिसी होल्डर बराबर है। तो पहली चीज़ तो आपके साइज से कोई मतलब नहीं, और दूसरा कितनी पुरानी से भी कोई मतलब नहीं।
हम्म।
अगर आप तेरह फरवरी को पॉलिसी होल्डर हैं, बहुत हो गया, जिस दिन डीआरएचपी फाइल हुआ अट्ठाईस फरवरी तक आपने इसको लिंक कर दिया, हो गया।
हम्म। बिल्कुल। लिंक करा। हम्म।
आज जब चार मई को ipo खुल रहा है तब आप पॉलिसी होल्डर हैं, हो गया। तो पुरानी आपने बीस साल से रखी है, बहुत अच्छी बात है।
हम्म।
दस साल पुरानी है, पाँच साल पुरानी, छः महीने पुरानी है, कोई दिक्कत नहीं।
ओके।
तो ऐसा नहीं कि मतलब बहुत पुरानी होगी तो ज़्यादा डिस्काउंट मिलेगा या बहुत पुरानी होनी है।
हम्म।
तेरह फरवरी को जिस दिन डीआरएचपी फाइल हुआ उस दिन आप पॉलिसी होल्डर हो गया काम, बस सिंपल है।
समझ गया, ठीक है।
सो इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा कितनी पुरानी क्या है क्या नहीं।
साइज और डेट दोनों से फर्क नहीं पड़ेगा।
ना ना ना
पर एक एक और सवाल, और ये बहुत सारे इसको लेकर सवाल आए हैं, एक से ज्यादा अगर पॉलिसी है तो क्या एक से ज्यादा डिस्काउंट भी मिलेगा सर?
नहीं, एक से ज़्यादा पॉलिसी आप हर पॉलिसी होल्डर पॉलिसी होल्डर कोटा में एक ही एप्लीकेशन लगा सकते हैं।
हाँ।
हाँ, ऐसा नहीं कि मैंने दस पॉलिसी ले रखी मैं दस दस दो दो लाख की दस दस लगा दूँ, ना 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 ना।
अच्छा, एक ही है। हाँ। अच्छा, ऐसा नहीं है। हाँ।
देखिए अल्टीमेटली आदमी तो एक ही है ना, पॉलिसी ज़्यादा है, पर पॉलिसी नहीं है, पर पॉलिसी होल्डर है।
हम्म। हाँ, पैन एक भी है। ओके ओके ओके।
एक policy holder policy holder quota में एक ही एप्लीकेशन लगा सकता है।
हम्म।
ये मत सोचो मैंने दस पॉलिसी ले रखी तो मैं दस एप्लीकेशन अलग अलग डाल दूं, ये गलती नहीं करनी, एक ही डालनी।
हम्म। अच्छा, ठीक है, चलिए, तो एक ही एप्लीकेशन आप लगा सकते हैं अगर आपके पास एक से ज्यादा पॉलिसी है तो भी।
हाँ हम्म
ठीक है सर।
माइनर के नाम, अगर मेरे बच्चे के नाम में पॉलिसी है, माइनर अकाउंट में पॉलिसी है, तो पॉलिसी प्रीमियम का भुगतान तो मैं ही कर रहा हूँ, पेरेंट करते हैं, पर एप्लीकेशन कौन लगाएगा और मिलेगा किसे डिस्काउंट?
राइट। देखो भाई, सिंपल सी चीज़ दीप की stockmarket में माइनर भी अकाउंट रख सकता है।
यस।
माइनर के नाम पे Demat Account खुलता है और उसका गार्जियन उसके पेरेंट्स होते हैं जो अकाउंट हैंडल करते हैं, करेक्ट।
हम्म। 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 हम्म।
और सेम सिचुएशन में माइनर के नाम पे पॉलिसी होती है, बच्चों के नाम पे लोग इंश्योरेंस पॉलिसी खरीदते हैं, बड़े होके उनके जो काम आएगी।
हम्म।
तो आप माइनर के नाम पर अगर आपने पॉलिसी ले रखी है तो पॉलिसी होल्डर कोटा में आप एप्लीकेशन कर दीजिए।
ओके।
एप्लीकेशन माइनर के नाम पे ही जाइए, जाएगी।
हम्म।
माइनर का Demat Account होना चाहिए, आप Demat Account खुलवा लीजिए, खुलवा लिया होगा अब तक तो, क्योंकि डालना ही पड़ेगा तो, तो माइनर के नाम का Demat Account होगा, माइनर के नाम की पॉलिसी होगी, माइनर के नाम से ही एप्लीकेशन लगेगी।
होना चाहिए, हाँ। हम्म। करेक्ट। हम्म।
पैसा चाहे पेरेंट्स दे दे चाहे माइनर के अकाउंट से जाए, दोनों चलेगा।
कोई भी दे। हम्म।
लेकिन ये कहें कि माइनर के नाम पे पॉलिसी और पेरेंट के नाम पे आपको पॉलिसी होल्डर का डिस्काउंट चाहिए, वो नहीं होगा।
ओके।
हाँ, माइनर की पॉलिसी तो माइनर ही अप्लाई करके ले सकता है।
उसी एप्लीकेशन में, हाँ, हाँ।
अगर मैं पेरेंट्स हूँ, मुझे डिस्काउंट चाहिए तो मेरे नाम पे पॉलिसी होनी चाहिए।
हम्म।
माइनर के नाम पे पॉलिसी है, माइनर के नाम पे अप्लाई कीजिए, डिस्काउंट ले लीजिए, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि वो एक सेपरेट पॉलिसी होल्डर हो गया, मैं सेपरेट पॉलिसी होल्डर हूँ।
हम्म। समझ गया, समझ गया, ठीक है।
करेक्ट, क्लियर है?
तो माइनर के लिए उसी अकाउंट पे मिलेगा, उसी एप्लीकेशन पे और
उसी एप्लीकेशन पे मिलेगा, माइनर को भी मिलेगा। पहली चीज तो आप माइनर को मिलेगा, दूसरी चीज एप्लीकेशन माइनर को ही करनी है, माइनर के नाम पे ही करनी है, पेमेंट भली पेरेंट्स करे कोई दिक्कत नहीं, आप ही के आपका Demat Account होना चाहिए, कर दीजिए।
मिलेगा। हम्म। Understood sir. चलिए, तो ये दूसरी कैटेगरी भी समझ गए। एम्प्लॉय कोटा भी है, इसके बारे में समझाएँ सर, क्या कंडीशन है?
हाँ, एम्प्लॉइज कोटा के लिए लगभग पंद्रह लाख अस्सी हज़ार शेयर रिजर्व है, यहाँ डिस्काउंट पैंतालीस रुपये का है, ठीक है। तो यहाँ पर वही सेम है जो रिटेल का है, नौ सौ उनचास में से आप घटा दीजिए पैंतालीस रुपये, उस हिसाब से आपका अप्लाई हो जाएगा। यहाँ पर भी आप कट ऑफ प्राइस पर ही अप्लाई कर सकते हैं। सेम पॉलिसी होल्डर कोटा में भी आप कट ऑफ प्राइस है। एक चीज़ तो समझ लीजिए, सब जगह आपको कट ऑफ प्राइस लगा ही देनी है, ताकि जिस भी भाव में फाइनल अलॉटमेंट प्राइस आए आपको अलॉट मिल जाए, वो सेफ्टी होगी।
ओके। हम्म। वो सेफ्टी हो जाती है उसमें।
तो सेफ्टी के लिए कट ऑफ प्राइस जरूर सेलेक्ट करें, ये ध्यान में रखिए।
हम्म। हम्म।
अब आइए एम्प्लॉय किसे माना जाएगा, यहाँ थोड़ा सा फर्क है दीप।
ठीक है जी।
जिस दिन आरएचपी
हम्म।
फाइनल हुआ था, आरएचपी फाइल हुआ था और जिस दिन इशू खुला उस दिन आपका एम्प्लॉय होना चाहिए। तो आरएचपी की तारीख थी 26 अप्रैल और इशू खुलने की तारीख है 4 मई। तो अगर 26 अप्रैल को आप LIC के एम्प्लॉय हैं तो आप एम्प्लॉय हैं ही हैं।
हम्म। है अभी तो है, हाँ।
<laughs> 26 अप्रैल में हुआ कितना टाइम अभी अभी क्या, तो जो LIC के एम्प्लॉय हैं वो लगा सकते हैं, उनके लिए सिंपल सी चीज़ है जी।
हम्म। ठीक है, तो ये है आपके लिए कैटेगरीज यहाँ पर। अच्छा, अब जो सबसे इंटरेस्टिंग सवाल आता है, एक एप्लीकेशन पे एक से ज्यादा डिस्काउंट मिल सकता है?
हम्म, हम्म,
क्योंकि रिटेल हैं आप, पॉलिसी होल्डर भी हो सकते हैं और कुछ केसेस में तो आप एम्प्लॉय भी हो सकते हैं, तो क्या दो या तीन डिस्काउंट मिल सकते हैं?
हम्म, हम्म, यानी कि यानी कि एक LIC का ऐसा एम्प्लॉय जो एम्प्लॉय कोटा में पैंतालीस रुपये ले सकता है, वो बोलता है मेरे पास पॉलिसी भी ली हुई है, साठ उधर मिल जाए, और रिटेल कैटेगरी में दो लाख से कम लगा रहा हूँ तो पैंतालीस कुल मिला के डेढ़ सौ रुपये लूट लो।
हाँ, पैंतालीस रुपये, करेक्ट, डेढ़ सौ रुपये।
<laughs> एक में एक ही मिलेगा।
अच्छा।
हाँ, अगर आपको ज़्यादा डिस्काउंट चाहिए तो ऐसा नहीं कि मैं एक लोट अप्लाई करूं और डेढ़ सौ रुपये का डिस्काउंट मांग लूँ, मैं तो तीनों कैटेगरी में एलिजिबल हूँ।
हम्म। हम्म। करेक्ट।
तो आपको तीनों कैटेगरी का बेनिफिट करने के लिए तीन अलग अलग एप्लीकेशन लगानी पड़ेगी। ध्यान से सुनिएगा, एम्प्लॉय कोटा में अलग लगाइए और एम्प्लॉय कोटा का आपको पैंतालीस रुपये डिस्काउंट मिल जाएगा।
ओके। हम्म। हम्म।
रिटेल में अलग लगाइए, रिटेल का पैंतालीस रुपये मिलेगा।
हम्म।
और एम्प्लॉय है तो एम्प्लॉय में और सॉरी पॉलिसी होल्डर है तो साठ रुपये का डिस्काउंट लीजिए।
हम्म।
तो अगर आप मल्टीपल कैटेगरी में एलिजिबल हैं कि कोई रिटेल और पॉलिसी होल्डर दोनों हैं, तो आपको डिसाइड, अगर समझो फिर भी आपको एक ही लगानी है तो आप पॉलिसी होल्डर में लगाओ, क्योंकि साठ रुपये वहाँ डिस्काउंट।
हम्म। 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 करेक्ट, सबसे ज़्यादा।
दो लगा सकते हो तो दोनों तरफ लगाओ।
हाँ। हम्म।
पहले आप पूरा पॉलिसी होल्डर कोटा में जितना लगा सकते हो उतना लगा दीजिए, ताकि साठ रुपये डिस्काउंट वहाँ ज़्यादा है।
हम्म। एग्जैक्टली।
फिर पैसे बचे तो रिटेल में डाल दीजिए,
हम्म, सही बात है।
है ना। सो आपको डिसाइड करना, लेकिन आप सिर्फ तीनों का डिस्काउंट एक ही एप्लीकेशन में मिल जाए ना, ऐसा नहीं है।
वह नहीं होगा। हम्म।
सो ये ध्यान रखना है, अगर हर कैटेगरी का डिस्काउंट अलग है और अगर आप एक से ज़्यादा कैटेगरी के लिए एलिजिबल हैं, आप लगा सकते हैं, योग्य हैं उसके लिए, तो आपको अलग अलग एप्लीकेशन करनी पड़ेगी, ये ध्यान में रखिएगा।
हम्म। हम्म।
और अलग अलग एप्लीकेशन हर एक कोटा में आपको अलाउ है, लेकिन एक चीज़ ध्यान में रखनी है, आप रिटेल और एचएनआई दोनों कोटा में एक साथ नहीं कर सकते।
हाँ, एग्जैक्टली।
हाँ, पता चले बोले आपने तो बोला सारे कोटा में अलग अलग अलाउ है, रिटेल या एचएनआई में से एक ही जाएगी, है ना।
हम्म। ओके, ओके।
हाँ, अगर आपने रिटेल में डाल दी तो ठीक है, फिर एचएनआई में मत डालना, नहीं तो एप्लीकेशन आपकी रिजेक्ट हो जाएगी।
हम्म।
एचएनआई में डाल दी तो आप डाल दीजिए, बट एचएनआई कैटेगरी में आपको डिस्काउंट है नहीं, करेक्ट।
करेक्ट, करेक्ट।
सो रिटेल और एचएनआई अलग है, लेकिन रिटेल, पॉलिसी होल्डर और एम्प्लॉय, अगर तीनों का डिस्काउंट लेना है, तीन अलग एप्लीकेशन लगानी
तो अगर आप एम्प्लॉय हैं तो तीन अलग एप्लीकेशन आप लगा सकते हैं, आप तीनों में एलिजिबल हो, पॉलिसी होल्डर तीन।
पड़ेगी। हाँ जी हाँ, जिस कैटेगरी में आप हैं उसके लिए अलग अलग एप्लीकेशन करिए।
हाँ ठीक है, तो सारे डिस्काउंट एक साथ नहीं, तीन अलग अलग एप्लीकेशन।
ना ना ना, डेढ़ सौ एक साथ नहीं मिलेगा, पैंतालीस और साठ ऐसे ही मिलेगा।
हाँ, हम्म, तो डेढ़ सौ के लिए <laughs> आपको एक साथ नहीं मिलने वाला है। अच्छा सर, लोग ये भी जानना चाहते हैं कि क्या डिस्काउंट को ट्रांसफर किया जा सकता है?
ट्रांसफर मतलब?
कि मानो कि मेरे वाइफ के नाम में है, मेरे पार्टनर के नाम में है और मैंने,
हाँ, ना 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 ना, नहीं नहीं, ये ट्रांसफरेबल नहीं है भाई।
हाँ,
अगर आप पॉलिसी होल्डर है तो आप ही को मिलेगा डिस्काउंट और आप ही के नाम में करनी है।
अच्छा, ओके,
हाँ, आप सोचो मैं मेरी वाइफ के नाम में कर दूं, भाई के नाम पे कर दूं, ऐसा नहीं चलेगा।
हम्म, हम्म,
जिस नाम में आप अप्लाई कर रहे हैं उसी के पास पॉलिसी होनी चाहिए, वही पॉलिसी होल्डर होना चाहिए।
ओके, सभी हो सकता है।
रिटेल में तो सभी हो सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म,
और एम्प्लॉय ये सोचे कि मैं एप्लीकेशन लगाऊं, मैं किसी और को दे दूं, ये नहीं चलेगा।
हम्म, हम्म,
जो एम्प्लॉय है उसी को करना पड़ेगा, जो पॉलिसी होल्डर है वही करेगा।
हम्म,
रिटेल में तो जो रिटेल कैटेगरी में डालेगा उसको मिल जाएगा।
राइट।
तो दोस्तों आपने सुना है पूरा डिटेल्स anil singhvi जी के ने क्या कहा है, रिटेल इन्वेस्टर क्या कर सकते हैं और यहाँ कितना बेनिफिट्स या रिटेल इन्वेस्टर को मिल सकता है या अपने एम्प्लॉयज़ को मिल सकता है या जिसके पास पॉलिसी होल्डर है उनको मिल सकता है। तो गाइस अभी मैं डिटेल बताता हूँ LIC IPO के। चार मई से चालू हो रहा है LIC IPO, नौ मई को खत्म होगा। बेसिक अलॉटमेंट अगर आपको मिलता है तो बारह मई को अलॉटमेंट हो जाएगा। इनिशियल रिफंड जो है तेरह मई को आता है, जो अगर आपको नहीं अलॉट होता है तो आपके अकाउंट में शेयर आएंगे सिक्सटीन मई को और LIC IPO listing date है सेवनटीन मई को।
यहाँ पे आप देख सकते हो गाइस टेन रुपये फेस वैल्यू है, नौ सौ दो से नौ सौ उनपचास पर शेयर है। आपको मैक जो सीलिंग प्राइस है उसके ऊपर ही बिड करना है नौ सौ उनपचास के ऊपर। पंद्रह शेयर का मिनिमम लॉट है जो होता है चौदह हज़ार दो सौ पैंतीस का। तो बाईस हज़ार करोड़ का ये ipo इशू साइज है, कंप्लीट ऑफर फॉर सेल है। इट्स मीन्स अपना जो गवर्नमेंट है पूरा जो स्टॉक जो उनका होल्डिंग है वो बेच रहा है, ये सारे पैसे गवर्नमेंट को जाएंगे। ये ऑफर फॉर सेल है। रिटेल डिस्काउंट फोर्टी फाइव रुपये, employ discount forty five rupees. Book built issue NSE और बीएसई दोनों जगह लिस्टेड होने वाला है। तो गाइस रिटेल इन्वेस्टर के लिए थर्टी फाइव परसेंट है। तो मैक्सिमम लोग अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा भी लॉट अलॉट करते अप्लाई करते हो तो आपको मिलने के पूरे चांसेस है, क्योंकि रिटेल इन्वेस्टर को काफ़ी बड़ा स्टेक यहाँ पे दिया गया है। तो गाइज ये है डिटेल। तो guys all the best for LIC IPO। Connect रहे हमारे ट्विटर के साथ, हमारे यूट्यूब के साथ साथ और हमारे इंस्टाग्राम के साथ। इंस्टाग्राम पे हम हर रोज़ एक फ्री कॉल देते हैं, ट्विटर पे हर रोज़ एक हम अच्छे अच्छे जो स्टॉक्स होते हैं टेक्निकल एनालिसिस करके डालते हैं, फंडामेंटल न्यूज़ डालते हैं। तो गाइस ट्विटर पे भी फॉलो कर सकते हो। और अगर हम आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ शेयर कीजिए दोस्तों के साथ और हमें सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। Guys thank you so much for watching this video. Bye bye.